हाई फ्रेंड्स मैं हूँ हफीज आप देख रहे हो हिंदी टेक ट्यूट्स फ्रेंड्स आज के सुडिये में आपको एक चार्ट डेंजरे से अब दिखाता हूँ अगर आपके मोबाइल पर यह आपस हो तो आप इसको अनिस्टाल कर लीजिए क्योंकि देखिए यह बहुत ड के परिमिशन्स ले लेता है और आपका सारा पास्नल डाटा अपके कॉल डेड़ेपद से सर्शो बडंकि आपसे सर्वर पर शेठार कर लेता है तो दीखिए ऐक चीता मोबाइल रावालोंका लेता है और जब हैable टीटा मोबाइल इसको ले चुकई है तब से बहुत सारे से तो यह आपको बहुत सारे permissions पूछेगा, जैसे आपका contact के details को allow करने के लिए कहेगा, आपका internal storage को allow करने के लिए कहेगा, इस तरह के देखिए बहुत सारे permissions पूछेगा, इसको देखिए वो जरूरत ही नहीं है, एक browser का काम क्या होता है, आप जो कुछ भी type करते हो, उसको search कर क देना, बस उसको अपने हमारे contact से या हमारे internet storage से इसको कुछ भी लेना देना नहीं है, पर भी यह permissions पांगता है, और उसके server में store कर लेता है, तो अगर आपके पास यह browser हो तो इसको बहुत सारे लोग इंस्टाल कर लेता है, तो इसको भी आप अनिस्टाल कर सकते हो, इसी त dangerous app है, यह क्या करता है, दीखिए, आपको बहुत सारे pop-up दिखाता है, जो apps होते है न, pop-up में download करके install करने के, वो spying apps होते है, ठीक है, अगर आप उसको download करके install कर लोगे, तो आपका mobile hack हो सकता है, ठीक है, तो यह भी एक बहुत dangerous app है, इसको अगर आप install करते हो, तो इसको भ